दोस्तों, अगर आप MS Word में data entry form create करना चाहते हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की तरह और बड़ी ही आसानी से अपना डेटा एंट्री का काम करना चाहते हैं तो इसके लिए आप ये ट्रिक फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर करना क्या है, आपको यहाँ पर एक टेबल बना लेनी है। जितने भी कॉलम की टेबल आप बनाना चाहते हैं आप यहाँ से अपने वो कॉलम सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर तीन कॉलम की टेबल बनाना चाहता हूँ तो मैंने यहाँ पर तीन कॉलम सिलेक्ट किए। ओके, इसके बाद आपको यहाँ पर अपने जो आप डेटा एंट्री करने वाले हैं उसकी हेडिंग लिख देनी है। जैसे कि मैं यहाँ पर नेम, क्लास और इसके बाद यहाँ रोल नंबर लिख देता हूँ। ओके, अब यहाँ पर हमें बहुत सारे स्टूडेंट के नाम, क्लास और रोल नंबर फिल करने हैं। तो इसके लिए हम data entry form create करेंगे। तो data entry form create करने के लिए आप यहाँ पर किसी भी टैब में जाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर जो कमांड दिखाई दे रही है इनके बीच में आना है, माउस का राइट बटन प्रेस करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर कस्टमाइज द रिबन का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर जो पॉपुलर कमांड होंगी वो सभी कमांड आपको दिखाई देंगी, आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ से ऑल कमांड को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर MS Word की जितनी भी कमांड होंगी ये सभी कमांड आपको यहाँ पर दिखाई देने लगेंगी। इसके बाद आपको जाना है डेटा में, यहाँ पर आपको डेटा फॉर्म दिखाई देगा, स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डेटा फॉर्म की कमांड आ चुकी है। तो हमें इसे यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है, लेकिन इससे पहले आपको यहाँ पर एक ग्रुप क्रिएट कर लेना है जिसमें कि आप इस कमांड को ऐड करना चाहते हैं। तो हम चले जाते हैं व्यू में, हम व्यू टैब में ही अपना जो ये कमांड है उसे ऐड करेंगे। तो व्यू में आने के बाद हम यहाँ से न्यू ग्रुप पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप चाहें तो इस ग्रुप को कोई नाम दे सकते हैं, बाकी आप इसे एज it is छोड़ सकते हैं। इसके बाद हमें इस कमांड को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है और ऐड पर क्लिक कर देना है। तो आप देखेंगे यहाँ न्यू ग्रुप के अंडर यहाँ डेटा फॉर्म का कमांड आ चुका है। व्यू टैब में न्यू ग्रुप और उसके अंदर हमारा डेटा फॉर्म का कमांड है। इसके बाद हमें यहाँ से इसे ओके पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप जाएंगे व्यू टैब में तो आप देखेंगे यहाँ पर डेटा फॉर्म के नाम से जो हमारी कमांड है वो यहाँ पर आ चुकी है। तो अभी हमें data entry form create करने के लिए कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, हमें सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है और ये हमारा जो data entry form है वो आ जाएगा। बाकी अगर ये यहाँ पर ऑटोमेटिक नहीं आता तो आपको क्या करना है, आपने यहाँ पर ये जो टेबल बनाई है इस टेबल को आप सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पर ये जो आइकन दिखाई दे रहा है इस आइकन पर क्लिक कर देना है। फोर साइडेड एरो है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो टेबल है ये सिलेक्ट हो जाएगी। इसके बाद आपको डेटा फॉर्म पर क्लिक कर देना है तो यहाँ पर आपका data entry form create हो जाएगा। आपको यहाँ पर अपनी सिंपल एंट्री करते हुए चले जाना है। तो जैसे हम आ जाते हैं नेम वाले कॉलम में, यहाँ पर आपको फिल करना है नेम। इसके बाद क्लास में आएंगे, यहाँ पर हम क्लास मेंशन करेंगे, रोल नंबर मेंशन करना है। यहाँ पर हमें ये डिटेल फिल करने के बाद एंटर प्रेस कर देना है इस एंट्री को सेव करने के लिए।
इसके बाद आप यहाँ पर अपनी दूसरी एंट्री करेंगे तो हम मनोज के नाम से दूसरी एंट्री कर लेते हैं। अगले कॉलम में जाने के लिए आप टैब बटन प्रेस करेंगे, ओके, और पिछले कॉलम में जाने के लिए आप शिफ्ट और टैब बटन का यूज़ करेंगे। जैसे कि हम रोल नंबर वाले कॉलम में हैं अभी, अगर हमने पिछले वाले कॉलम में जाना है तो हम शिफ्ट और टैब बटन एक साथ प्रेस करेंगे। शिफ्ट और टैब बटन प्रेस करना है तो आप पिछले वाले कॉलम में चले जाएंगे और अगले कॉलम में जाना है तो टैब बटन प्रेस करना है, आप अगले वाले कॉलम में आ जाएंगे। तो फिलहाल हम पिछले वाले कॉलम में चलते हैं जो कि क्लास का है। यहाँ पर हमें क्लास मेंशन करनी है, इसके बाद यहाँ पर रोल नंबर मेंशन करना है। इस एंट्री को सेव करने के लिए हम एंटर बटन प्रेस करेंगे अपने कीबोर्ड से, तो ये जो एंट्री है ये भी सेव हो जाएगी। यहाँ पर थर्ड एंट्री आ चुकी है जयस की, तो हम यहाँ पर जयस टाइप करेंगे। इसके बाद इसका क्लास आ जाएगा और यहाँ पर इसका रोल नंबर, एंटर प्रेस करेंगे तो ये एंट्री भी सेव हो जाएगी। अगर आप पिछली एंट्री को देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से पिछली एंट्री को चेक कर सकते हैं। अगली एंट्री देखने के लिए आप यहाँ से अगली एंट्री को भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो लास्ट की एंट्री है वो ब्लैंक है और फर्स्ट एंट्री अगर आप देखना चाहें तो यहाँ पर क्लिक करके आप अपनी फर्स्ट एंट्री देख सकते हैं। लास्ट की एंट्री देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करके अपनी लास्ट की एंट्री देख सकते हैं। लास्ट एंट्री हमारी ब्लैंक थी इसलिए यहाँ पर ब्लैंक आ रहा है, ओके। इससे पिछली देखनी है तो आप यहाँ पर क्लिक करके पिछली वाली एंट्री देख सकते हैं। अगर आप किसी एंट्री को डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करके उस एंट्री को डिलीट कर सकते हैं। आपने यहाँ पर टोटल कितनी एंट्री की है उसका रिकॉर्ड आप यहाँ से देख सकते हैं। तो यहाँ पर अभी हमने तीन एंट्री की हैं। यहाँ पर जैसे कि मैं ये वाली एंट्री अगर सेव कर देता हूँ तो यहाँ पर रिकॉर्ड में दिखाएगा चार, चौथा हमारा ब्लैंक रिकॉर्ड है। बाकी अगर आप यहाँ पर कोई नई एंट्री करना चाहते हैं तो इसके लिए आप यहाँ ऐड न्यू पर क्लिक करके एक नई एंट्री कर सकते हैं। अब आपने इस डेटा फॉर्म में जो एंट्री की है उसे MS Word में लाने के लिए आप इस विंडो को यहाँ से क्लोज करेंगे तो आपने जितनी भी एंट्री की होंगी वो सभी एंट्री आपको यहाँ पर भी दिखाई देंगी। बाकी आप अपनी एंट्री यहाँ से भी कंटिन्यू कर सकते हैं। जैसे कि मान के चलो हम यहाँ से आ, क्लास मेंशन कर देते हैं और इसके बाद यहाँ पर रोल नंबर। अब यहाँ पर एक नई रो इंसर्ट करने के लिए हम टैब बटन प्रेस करेंगे, एक नई रो इंसर्ट हो जाएगी। आप यहाँ पर अपनी जो अगली एंट्री है उसे कर सकते हैं और टैब बटन प्रेस करते जाएंगे तो यहाँ पर आपकी जो ब्लैंक रो है वो इंसर्ट होती चली जाएंगी। किसी भी एंट्री के बीच में अगर आपको कोई भी एंट्री करनी है तो इसके लिए आप उस एंट्री पर आएंगे और यहाँ पर आपको ये प्लस का आइकन दिखाई देगा। आप जैसे ही इस प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे आपकी एंट्री के ऊपर एक ब्लैंक रो इंसर्ट हो जाएगी। अगर आपको मनोज के नीचे एक ब्लैंक रो चाहिए तो इसके लिए आप क्या करेंगे, जस वाली रो के ऊपर आएंगे, यहाँ पर प्लस का आइकन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे, एक ब्लैंक रो इंसर्ट हो चुकी है। आप यहाँ पर अपनी एंट्री कर सकते हैं। होप आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह हम Microsoft Word में data entry form create कर सकते हैं और आसानी से डेटा एंट्री कर सकते हैं।